Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा single colour में डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये इस डिज़ाइन के लिए आपको एट के मल्टीपल में फंदों को लेना है, प्लस में फोर स्टिच ऐड करने से आपका डिज़ाइन सेट होगा, प्लस में टू एच के लिए। नीडल देखेंगे तो नीडल यहाँ पर मैंने three point seven five M M की ली है। आप nine number, ten number, eleven number और सेवन और सिक्स नंबर की नीडल से भी इसे बना सकते हैं। बॉर्डर बिनने के बाद हम रो वन राइट साइड से शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं डिज़ाइन बनाना। फर्स्ट सिलाई के लिए हमें पहले फंदे को स्लिप करना है और आठ फंदों का डिज़ाइन रहेगा। देखिए चार और चार आठ, आठ फंदों में हमें चार फंदे उल्टे बिनने हैं, शुरुआत वाले ये वाले। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले ऊन को अपनी तरफ लाना है, यानी कि सीधी तरफ लाना है और चार फंदे उल्टे बिनने हैं। एक, दो, तीन, चार। चार फंदों के बाद ऊन को रॉन्ग साइड की तरफ करना है और चार फंदे सीधे बिनने हैं। एक, एक फंदा हो गया ये हमारा, दो, तीन, चार। तो यही आठ फंदे आपको एक बार फिर से रिपीट करने हैं। ऊन को राइट साइड की तरफ लाएंगे, चार फंदे उल्टे बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार। यहाँ पर चार फंदे उल्टे हो गए। अब हमारे जो है ऊन को हमें पीछे की तरफ करना है और चार फंदे सीधे बिनने हैं। यही आठ फंदे आपको पूरी राइट साइड की सिलाई पे रिपीट करने हैं, चार फंदे उल्टे और चार फंदे सीधे। ये हमारी रो फर्स्ट है और इसमें आपको पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। चार फंदे उल्टे और चार फंदे ऊन पीछे करते हुए सीधे बिनेंगे। यहाँ पर तीन और चार, चार फंदे हो गए। अब देखिए ये जो चार फंदे ये हमारी डिज़ाइन को सेट करने वाले हैं, तो इसे हमें उल्टा बिनना है। राइट साइड की तरफ ऊन को लाएंगे और चार फंदे उल्टे बिनेंगे। एक, दो, तीन और चार। ऊन को पीछे की तरफ करते हुए एक फंदा सीधा, ये हमारा एच का फंदा है। अब रॉन्ग साइड की हम सेकंड रो पर आए हैं। रॉन्ग साइड की जो रो है ये देखिए, जो आपने राइट साइड से उल्टे फंदे बिनेंगे वो रॉन्ग साइड से सीधे फंदे हो जाएंगे। तो रॉन्ग साइड से हमें अपोजिट बिनना है, यानी कि चार फंदे सीधे से शुरू करेंगे हम। एक, दो, यहाँ पर हमारा तीसरा फंदा हो गया और चार, चार फंदे हम सीधे बिनेंगे। अब ये चार फंदे हमारे उल्टे हैं, देखिए ये, तो ऊन को अपनी तरफ रॉन्ग साइड की तरफ लाते हुए चार फंदे उल्टे बिनेंगे। एक, दो, तीन, चार। ऊन को आगे की तरफ लेके जाएंगे, चार फंदे सीधे। यही आपको पूरी रो में रिपीट करना है दूसरी सिलाई पे, चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। तो दो सिलाइयाँ आपको इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है, पहली और दूसरी। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया कीजिए आपको डिज़ाइन कैसा लगा। तो यहाँ पे हम चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे बिनते हुए अपनी सेकंड रो को कंप्लीट कर रहे हैं। एक बार मैं इसमें आपको फंदे फिर से बता देती हूँ। इसमें आपको एट के मल्टीपल में स्टिच लेने हैं, प्लस में फोर स्टिच ऐड करने से आपका डिज़ाइन सेट होगा, प्लस में टू एच के लिए। तो यहाँ पर ये आपका फंदों का रहेगा। हमारे पास ये जो हम चार फंदे सीधे बिन रहे हैं, ये हमारे डिज़ाइन सेट करने वाले हैं। एच के फंदे को उल्टा बिनते हुए हम सेकंड सिलाई को कंप्लीट करेंगे। अब रो थर्ड पर आ गए हैं। रो थर्ड का हमारा पहला फंदा जो स्लिप जाएगा, अगर आप बिनते हैं तो इसे सीधा बिनेंगे। अब ये चार फंदे हमारे उल्टे बिने जाएंगे। ये आपको सेम इसी तरीके से बिनने हैं हर सिलाई में। तो चार फंदे उल्टे। अब देखिए हम चार सीधे फंदों को कैसे बिनेंगे। ये चार फंदे हैं। अब देखिए एक फंदा हमने सीधा लिया, अब इसमें एक बार ऊन को लिया और दो बार, यानी कि एक फंदे को दो बार ऊन से लपेटते हुए सीधा बिना। फिर देखेंगे एक बार ऐसे लपेटा, फिर दूसरी बार सलाई पे ऊन को लपेटा, दो फंदे हो गए। फिर से एक बार लपेटेंगे उनको, दो बार लपेटेंगे, तीन फंदे हो गए। फिर एक बार उनको लपेटेंगे, दो बार उनको लपेटेंगे, चार फंदे हो गए। अब यही आपको आठ फंदे फिर से रिपीट करने हैं। उल्टे फंदों को तो आपको उल्टा ही बिनना है राइट साइड से। एक, दो, तीन और चार। रॉन्ग साइड से आप जब आप से, सीधे फंदों को बिनेंगे तब आपको दो बार ऊन को सिलाई पे लपेटना है, एक, दो और सीधा बिनना है। फिर से एक, दो सीधा बिनेंगे, फिर से एक, दो, देखिए एक बार लपेटेंगे और दो बार लपेटेंगे। तीसरा फंदा हो गया। चौथे फंदे के लिए एक बार फिर से, एक बार फिर से दो बार ऊन को सिलाई पे लपेटना है और चार फंदों को बिनना है सीधा। ये चार फंदे आपके उल्टे बिने जाएंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर से ऊन को पीछे की तरफ करेंगे और चार जो हम चार सीधे फंदे बिनेंगे ये वाले, इनमें हमें धागे को दो बार लपेटना है। देखिए ऐसे एक और दो, फिर सीधा बिन देंगे, फिर से एक और दो सीधा बिन देंगे, फिर से एक और दो सीधा बिन देंगे, फिर से एक और दो सीधा बिन देंगे। अब ये वाले चार फंदे आपको उल्टे बिनने हैं, एक, दो, तीन, चार। एच के फंदे को आप सीधा बिनते हुए रो थर्ड को कंप्लीट करेंगे।
रो फोर आ गई है, रॉन्ग साइड की रो आएगी। पहले फंदे को स्लिप कर देंगे। अब ये वाले चार फंदे जो हैं ये हमारे सीधे बिने जाएंगे। जो हमारे रॉन्ग साइड से सीधे होते हैं वो राइट साइड से उल्टे हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमें चार फंदे सीधे बिनने हैं, चार फंदे हो गए। अब देखिए ऊन को हमें अपनी तरफ करना है। देखिए ये चार फंदे हमने दो बार सिलाई पे ऊन लपेटते हुए बिने थे। अब देखिए ऊन को रॉन्ग साइड की तरफ करेंगे, इनको खोलेंगे। खोलने का मतलब जो हमने फंदे इन पे दो दो लिए थे उनको बिने बगैर ऐसे दूसरी सिलाई पे ले लेंगे खोल के। देखिए ऐसे, तो ये चार बड़े फंदे हमारे पास हो गए। अब फिर से हम ऊन को राइट साइड की तरफ रखेंगे, इन फंदों को हमें नहीं बिनना है। फिर एक, दो, तीन और चार, चार फंदे हमें सीधे बिनने हैं। ऊन को अपनी तरफ करेंगे, जो हमने फंदे लपेट के बिने थे राइट साइड की तरफ उन्हें हमें खोल लेना है। देखिए ऐसे, तो ये फंदे जो है वो ढीले हो जाएंगे, ढीले मतलब बड़े हो जाएंगे। देखिए ऐसे, इन्हें हमें बिनना नहीं है, इन्हें हमें छोड़ के आगे बढ़ना है और चार फंदे सीधे बिनने हैं। दो, तीन और चार। फिर से ऊन अपनी तरफ करेंगे और देखिए यहाँ पर फिर से हम चार फंदों को खोल देंगे। एक, दो, तीन और चार। इन्हें हमें बिनना नहीं है, इन्हें हमें बिना बिने दूसरी सिलाई पे ले लेना है। अब हमें देखिए ऊन को फिर से राइट साइड की तरफ करना है और चार फंदे सीधे बिन लेने हैं। एक, दो, तीन, चार। ऊन को अपनी तरफ करते हुए एच के फंदे को उल्टा बिनेंगे। रो फोर हमारी कंप्लीट हो गई, रो फिफ्थ आ गई है। एक फंदे को स्लिप करेंगे। अब इन चार फंदों को हमें उल्टा बिनना है। एक, दो, तीन, चार। ऊन को पीछे करेंगे। अब देखिए ये जो चार फंदे हैं ना, इसे हमें कैसे बिनना है। चार फंदों को देखिए हमें राइट साइड की नीडल पे फंदों को लेना है। देखिए ऐसे। अब ये जो आगे वाले दो फंदे, इसे ऊपर से पीछे वाले दो फंदों को ले जाते हुए ऐसे क्रॉस में कर लेना है। ये देखिए ऐसे अंदर से लाना है दोनों फंदों को और ये देखिए इस तरीके से क्रॉस कर देना हमें ऐसे। अब हमें इन चारों फंदों को सीधा बिनना है। देखिए एक, दो, इधर से दो और तीन और चार। ये देखिए ऐसे। अब फिर से हम चार फंदे उल्टे बिनेंगे। ये वाले चार फंदे हमारे उल्टे बिने जाएंगे।
एक, दो, तीन और चार। ऊन पीछे करेंगे। अब देखिए फिर से हम यही चार फंदों पे करेंगे। हमें राइट साइड की नीडल पे फंदों को लेना है ऐसे, और जो आगे वाले दो फंदे हैं उसे पीछे वाले दो फंदों के ऊपर से लेकर जाना है और पीछे कर देना है। देखिए ऐसे, जो पीछे वाले दो फंदे हैं वो बीच से निकल के आगे की तरफ आएंगे। देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे, अंदर से आपको आगे की तरफ लाना है, पीछे से आपको नहीं लाना है, अंदर से लाना है। फिर चारों फंदों को हमें नीडल पे लेकर सीधा बिन देना है। देखिए ऐसे करके इन्हें सीधा बिन देंगे हम। तो अब यहाँ पर हमें फिर से यही फंदों को रिपीट करना है। चार फंदे हमारे उल्टे बिने जाएंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बिने, ऊन पीछे की तरफ किया। इन चारों फंदों को हमें लेफ्ट साइड, राइट साइड की नीडल पे लेना है इस तरीके से, और उसके बाद लेफ्ट नीडल से आगे वाले दो फंदों के को पीछे वाले दो फंदों के ऊपर से लेके जाना है, और पीछे वाले जो दो फंदे उनको बीच में से अंदर की तरफ से आगे की तरफ लाना है। देखिए ऐसे। अब हमें देखिए ये ऐसे होने के बाद हमें इस सभी फंदों को, ये जो चारों फंदों हैं इसे ऐसे लेते हुए सीधे बिन देने हैं। देखिए ये चार फंदे में सीधे बिनने, एक, दो, ये दूसरा फंदा है हमारा, और अब तीसरा फंदा और चौथा फंदा। चारों फंदों को हमें सीधा बिन देना है। अब ये वाले चार फंदे हमारे उल्टे होंगे, ये देखिए इसे हमें उल्टा बिनना है। एक, दो, तीन और चार। एच के फंदे को सीधा बिनते हुए फिफ्थ रो को कंप्लीट कर लिया। अब रो सिक्स है हमारी, रॉन्ग साइड की रो आएगी। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, चार फंदे सीधे बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदों के बाद ऊन को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बिनेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर से ऊन राइट साइड की तरफ करेंगे, चार फंदे सीधे बिनेंगे। आपको रो सिक्स जो है पूरी इसी तरीके से कंप्लीट करनी है, चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे बिनते हुए। ये जो डिज़ाइन है ये सिक्स रो रिपीट पैटर्न है, यानी कि छः सलाइयों का डिज़ाइन है और छः सलाइयों पर ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। तो ये हमारी डिज़ाइन की लास्ट रो है और इसे हमें उल्टा, दो जो फंदे उल्टे हैं उन्हें उल्टा बिनना है, जो फंदे सीधे हैं उन्हें सीधा बिन के रो को कंप्लीट करना है। चार फंदे उल्टे, देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। एच के फंदे को सी उल्टा बिनते हुए हमें यहाँ पर रो को कंप्लीट कर लेना है और हमारा यहाँ पर पैटर्न जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब इसी के ऊपर आपको फिर से सिक्स रो रिपीट करते जाना है और जब आप इस डिज़ाइन को कंटिन्यू बनाते रहेंगे तब आपका डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। देखिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा पैटर्न है। आप इसे gents sweater, gents high neck और जेंट्स cardigan के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर जैकेट बना रहे हैं तो उसमें बना सकते हैं इस डिज़ाइन को। आप इसे लेडीज़ cardigan और लेडीज़ हाई नेक sweater के लिए यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी स्टिचेबल डिज़ाइन है, खिंचता है ये डिज़ाइन और ये तब तकरीबन सभी कलर्स पर अच्छा बनकर आता है। I hope आपको डिज़ाइन पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।